Welcome. Permutations and combination, आज इस टॉपिक पर ही यह एपिसोड है। इस पर एक एपिसोड पहले हो चुका है, उसमें डेफिनेशंस और दूसरी चीजें बताई गई, आप उन्हें देख लेंगे तो सुविधा होगी। लेकिन आज का एपिसोड इस बात पर केंद्रित है कि चाहे Permutation से सवाल आए, चाहे Combination से, चाहे कोई व्यक्ति इस एपिसोड को पहली बार देख रहा हो या इसके पहले भी वो इसके बारे में पढ़ चुका हो, इससे आने वाले फोर से फाइव क्वेश्चंस वो टू मिनट्स में विथ हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी जवाब दे सकें। वैसे ये I S C में पढ़ना होता है और इंटर में जो स्टूडेंट्स होते हैं बहुत सारे परेशान हो जाते हैं क्योंकि लगता है ये दूसरी दुनिया का सवाल है, और आर्ट के स्टूडेंट को समझिए कितनी दिक्कत होती होगी। पर मेरा कहना है इस दुनिया के अंदर घुस जाते हैं और पहचान लेते हैं, फिर तो सब अच्छा अच्छा लगेगा, क्योंकि ये दुनिया उतनी बुरी और कॉम्प्लेक्स नहीं है जितनी कि ऊपर से दिखाई देती है। ये दुनिया क्या है? ये अरेंजमेंट का है, सिलेक्शन का है, किसी चीज को सजाना है, कितने तरीके से काम कर सकते हैं, इसी के बारे में बात करनी है। मैं बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल नहीं होऊंगा क्योंकि ये इंटर से शुरू होता है और पी जी और रिसर्च तक जाता है। लेकिन कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम और उसका बोर्ड ये चाहता है कि इसका प्रैक्टिकल नॉलेज हर स्टूडेंट को हो, चाहे वो होम साइंस में ही क्यों न ग्रेजुएशन किया हो। इसलिए इसका एप्लीकेशन वास्तव में Permutation Combination को समझ में आता है या नहीं, ये टेस्ट करना होता है और इसका बहुत यूज है। इसलिए आप सबों को समझ में आएगा। किसी चीज को सजाइए, एक लाइन में सजाइए, ए और बी को बैठाइए, ए और बी को बैठा के फोटो खींच लीजिए, ये एक सिटिंग अरेंजमेंट हुआ ना। फिर उनका स्थान पोजीशन बदल दीजिए, बी और ए को बैठा के फोटो खींच लीजिए। इसको आप दो सिटिंग अरेंजमेंट बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे ना? ए भी बैठा और बी बैठा, टू सिटिंग अरेंजमेंट, दो तरह से बैठा सकते हैं, दो तरह से बैठा सकते हैं, ये Permutation है।
लेकिन इसमें दोनों तो एक ही व्यक्ति हैं, बस बदल देने से, क्रम ऑर्डर बदल देने से नंबर बदल गया, एक के बजाय दो हो गया। यस हो गया, इसीलिए Permutation है। अच्छा अच्छा ये बताइए तो दो लोग हैं और दो लोगों को लेकर के जाना है पिकनिक में, कितने तरीके से ले जा सकते हैं? क्या तरीका भाई, दोनों चले जाइए, और कोई तरीका है क्या? Only one way, only one way, that is the case of combination. और एक एग्जाम्पल, थ्री पर्सन्स हैं ए बी सी, तीनों को एक लाइन में बैठाइए। कितने कितने को बैठाएं भाई? दो दो को बैठाइए। तो ठीक है अभी बैठाता हूं, ए बी बैठ जाइए, फिर बदल दिया स्थान, बी ए बैठ जाइए, फोटो खींच लिया, दो फोटो हुआ ना। बी सी बैठिए, फिर बदल दीजिए सी बी बैठिए, दो और हुआ ना। फिर ए सी को बैठाइए एक लाइन में, फिर बदल दीजिए सी ए, दो और हुआ ना। कितने तरीके से बैठा सकते हैं? सिक्स। थ्री पर्सन हो, टू को बैठाना हो तो एक लाइन में एक रो में कितने तरीके से बैठा सकते हैं? सिक्स। लेकिन Combination, आइए सुनिए जी, तीन लोग हैं ना, दो लोगों को पिकनिक पर जाना है, चलिए चलिए किसको जाना है? तो ए और बी बोले हम लोग जाएंगे। अच्छा आप लोग जाएंगे, नाम लिख लेता हूं, ए बी जाएंगे। फिर बोले और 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 बताइए, और किसी कोई दो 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 दूसरे दो, हाँ बी सी जाएंगे, ठीक है भाई बी सी जाएंगे, लिख लिया, एक और एक और तरीका। फिर अचानक आया बी और ए भी जाएगा, हाँ बी और ए भी जाएगा, अरे ए भी जाएगा तो लिख ही चुके हैं, बी ए जाएगा वही तो बात है, सुन लिया सुन लिया सुन लिया, आगे बोलिए। ए और सी जाएंगे, ठीक है लिख लिया। फिर किसी ने कहा सी और ए, अरे लिख तो चुके हैं, सी और बी, ओफ ओफ, कोई चौथा रास्ता बता दीजिए तो, कि ये तीन लोग हैं, इसमें से दो को पिकनिक पर ले जाना है, इस तीन के अलावा कोई होता है? तीन ही क्यों होता है? A B B C C A ही क्यों होता है? क्योंकि ए बी जाएंगे और बी ए जाएंगे, एक ही होता है, इसमें क्रम ऑर्डर का महत्व नहीं होता। So the case is combination. बस यही लाइन है, डिफरेंस लाइन, जिसमें ऑर्डर के कारण चीजें बदलती हैं, प्रभावित होती हैं, वो Permutation है, और जिसमें प्रभावित नहीं होती वो Combination है। मैंने पहले ही कहा इस पर बहुत लंबा लेक्चर देने का मेरा इरादा नहीं है। मैं चाहता हूं हल्के हल्के से हल्के हल्के से पहली बार देखने सुनने वाले व्यक्ति को भी ये Permutation Combination पर विजय प्राप्त हो जाए। ऑर्डर का महत्व कहां होता है? एक लाइन में बैठाएंगे तो होगा, सोच के देखिए, ए बी बैठे कि बी ए बैठे। Word word word, P E N pen होता है, ई पी एन कर देंगे तो अलग वर्ड बन जाएगा ना। क्यों? लेटर तो वही है पी ई एन, उनका क्रम बदल गया। वर्ड का सवाल हमेशा ही Permutation का सवाल होता है।
लाइन में बैठाने का सवाल हमेशा Permutation का सवाल होता है। नंबर का सवाल चौबीस बदल दीजिए बयालीस, अरे वही टू फोर है, उससे क्या हुआ? टू फोर को चौबीस बोलते हैं और फोर टू को बयालीस बोलते हैं, अलग हुआ ना। स्पेशली यही तीन पार्ट हैं जो एग्जाम में आते हैं। और ये वर्ड का सवाल, नंबर का सवाल और सेटिंग अरेंजमेंट का सवाल Permutation का सवाल है। Combination, ग्रुप, Combination माने ग्रुप, समूह। ए और बी दोस्त हैं, बी और ए दोस्त हैं, एक ही तो बात है। कमिटी, इतने लोगों की कमेटी बनाई, अरे कमेटी में कौन कैसे बैठा है थोड़े देखते हैं, कौन कौन है ना देखते हैं, ए बी है और बी ए है, एक ही ना बात है। जिसमें ऑर्डर नहीं होता वो Combination है। और स्पेशली आपको जो पढ़ना है उस पर कंसंट्रेट कीजिए, क्योंकि इस एक क्लास में हमें विजय प्राप्त करनी है। जब भी कमेटी बनानी हो, मेन विमेन की, ऑफिसर नॉन ऑफिसर्स की, बॉयज गर्ल्स की, जब भी सवाल होगा कमेटी का, जब भी सवाल होगा ग्रुप का, वो Combination का सवाल है। और एकदम थोड़ा शॉर्ट में, एकदम थोड़ा शॉर्ट में कि Permutation जो होता है वो एन पी आर बोलते हैं। ये factorial n by factorial n minus r होता है। डरिए नहीं, डरिए नहीं, कुछ नहीं है, अरे कुछ नहीं है, डरने की जरूरत ही नहीं है। होता क्या है, बार बार ऐसा लिखना होता है ना, तो उसके लिए फॉर्मूला पैदा हो जाता है, वो हम लोगों को मदद करता है, तंग नहीं करता है। देखिए ऐसा है, मान लीजिए हमको लिखना रहे five four three two one, ऐसे लिखना रहे, कितना लिखेंगे भाई, पांच टू है तो लिख देंगे। तो सुनिए ना, इतना लंबा क्या लिखते हैं, फाइव इससे शुरू हुआ लिख के ऐसे कर दीजिए, हो गया, यही तो है। समझ में आया? मान लीजिए फैक्टोरियल टू लिखना, अरे टू इंटू वन, सुविधा के लिए पैदा हुआ है हम लोगों को मदद करने के लिए। फैक्टोरियल थ्री कुछ नहीं भाई, ऐसे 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 ऐसे, ये वैल्यूज कुछ दूर तक याद रहें तो फायदा मिलता है, सुविधा होती है। अरे याद क्या करना है, वो तो चार बार बनाएंगे समझ में आ जाएगा कि फैक्टोरियल थ्री क्या होता है, देख नहीं रहे सिक्स होता है, फैक्टोरियल फोर ये सिक्स होता है, फैक्टोरियल फोर फोर क्या होता है, four into three into two into लिखे क्या ट्वेंटी फोर होता है। फाइव क्या होता है भाई, फाइव से लेकर के ट्वेंटी फोर होगा तो क्या होगा, वन ट्वेंटी होता है। होगा कि नहीं, होगा कि नहीं, बोलिए बोलिए बोलिए। रटना वटना नहीं है, रटने का नाम मैथमेटिक्स नहीं है। देखिए समझिए, दिमाग में बैठ जाए, वो मैथमेटिक्स है। उसी तरह से फैक्टोरियल सिक्स बोलेंगे तो क्या होगा, सिक्स इंटू फाइव इंटू, अरे क्या इंटू भाई, एक सौ बीस वन ट्वेंटी है ही, सेवन ट्वेंटी हुआ, ठीक है। हाँ, ये एज्यूम कर लेते हैं कि फैक्टोरियल जीरो वन होता है। फॉर्मूले का इस्तेमाल, फॉर्मूले का इस्तेमाल, कौन ऐसे लिखता है? छोड़िए छोड़िए छोड़िए, बेकार ऐसे भी डर लग रहा होगा, हटाइए हटाइए हटाइए। मान लीजिए हमको लिखना हो सिक्स पी टू, ठीक है, छोड़िए फॉर्मूला। ये क्या होता है जानते हैं? सिक्स है ना, six into five into four into three into two, लिखते जाइए लिखते जाइए लिखते जाइए, लेकिन ये क्या है? टू, दो ही लिखना, बस खत्म, थर्टी आंसर। फॉर्मूला भी यही कहता है, ठीक है ना। मान लीजिए रहे टेन पी थ्री, टेन से शुरू कीजिए, ten into nine into eight into, लिखते जाइए लिखते जाइए, लेकिन ये क्या है? थ्री, बस थ्री तक जाना है और नहीं जाना है, आंसर आंसर। समझ गए? हम लोगों ने Permutation और Combination दोनों को लिया है एक साथ, क्योंकि कौन सा Permutation है और कौन कौन सा Combination, ये बोल के क्वेश्चन नहीं आएगा। Combination थोड़ा कम होता है ना, ग्रुप है, जैसे वहां सिक्स हुआ था और ग्रुप कितना हुआ था? थ्री। एन सी आर बोलते हैं, एन में से तीन में से दो दो को लीजिए, are to, तो इससे कम होगा, ये तो लिखते ही हैं, इससे थोड़ा कम होता है। फिर फॉर्मूला आ गया बेकार परेशान करने के लिए, अरे छोड़िए फॉर्मूला, इधर आइए इधर आइए इधर आइए। ट्वेल्व सी टू लिखना हो तो ट्वेल्व से शुरू कीजिए, twelve into eleven into ten into लिखिए, लिखने क्या है? टू, दो ही लिखना है और फैक्टोरियल टू से डिवाइड करना है। अरे यहां तक तो Permutation था ना, उससे थोड़ा कम है, फैक्टोरियल टू से डिवाइड किया, बस बस बस, समझ में आया? ठीक है। उसके बाद मान लीजिए मान लीजिए मान लीजिए कहीं लिख, लिखना रहे लिखना रहे फिफ्टीन सी ट्वेल्व, अरे फिफ्टीन इंटू फोर्टीन इंटू तो लिखते रह जाएंगे। छोड़िए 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 छोड़िए, मत लिखिए मत लिखिए मत लिखिए, इतना कौन लिखे, इसका रास्ता है ना। जानते हैं क्या होता है? आ फिफ्टीन और ट्वेल्व का डिफरेंस क्या है? थ्री, यही होता है। ये आराम से प्रूव किया जा सकता है, पर प्रूव छोड़िए ना, इसकी जरूरत क्या है, ये तो साधारण सी बात है, याद रहेगा। अब तो आसान है ना, थ्री है ना, लिखिए fifteen into fourteen into thirteen, बस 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 थ्री और बाई फैक्टोरियल थ्री, और कैंसिल कीजिए जो आंसर। समझ गए? शॉर्ट में आपने इसका मतलब समझ लिया। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन एक है, लेकिन वो एक नहीं है, वो वैरायटी है। वहां पर जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं हम लोग सब पर बात करेंगे। ये तो एक पूछा गया, लेकिन यहां पर ढेर सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं, हम लोग सब पर बात करेंगे। आइए, Four boys and two girls are to be seated in a row. Row में जब भी बैठाने का सवाल हो, सीटिंग अरेंजमेंट का सवाल है और ये Permutation का सवाल है। क्यों? क्योंकि जब रो में बैठाएंगे और उनका ऑर्डर बदल देंगे तो अरेंजमेंट बदल जाएगा। जब भी बदल जाएगा, बदलने से, स्थान बदलने से बदल जाएगा, तो ये Permutation का सवाल है। जब भी नहीं बदलेगा तो Combination का सवाल है। ए और बी पिकनिक पर गए थे ना ना बी और ए गए थे, अरे एक ही तो बात है, ए भी जाए चाहे बी जाए, क्रम बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो Combination है, ग्रुप है। और क्रम ऑर्डर बदलने से अगर बदल जाता है तो Permutation है। This is the real test.
हाँ, four boys and two girls. देखिए देखिए देखिए, four boys, boys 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 and two girls, two girls, two girls, two girls are to be seated in row. Total six persons हैं, उनको एक लाइन में बैठाना है। क्वेश्चन पहले पढ़ देता हूं। Four boys and two girls are to be seated in a row in such a way that two girls are always together. दोनों गर्ल्स को एक साथ बैठना है। In how many different ways can they be seated, ये कहा गया। मैं चाहता हूं इस क्वेश्चन के माध्यम से आप चैप्टर को भी और वैरायटी ऑफ क्वेश्चन को समझ लें। ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, Bank पीओ में आया हुआ क्वेश्चन है, लेकिन यही क्वेश्चन तो नहीं आएगा ना। क्वेश्चन तो कुछ भी आ सकता है, कोई भी क्वेश्चन आए आप उसका जवाब दे सकें। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर क्वेश्चन होता, ये जो बॉयज है ना, बॉयज और ये गर्ल्स, कि सिक्स स्टूडेंट्स एक लाइन में कितने तरीके से बैठाए जा सकते हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होता बॉयज गर्ल्स। तो देखिए छह है ना, तो सिक्स हुआ, और छह में छह को बैठाना है ना, सिक्स में सिक्स सिक्स हुआ। इसका मतलब होता है फैक्टोरियल सिक्स। क्यों? Six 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 five four three two one six से शुरू करें, six five four three two one, वही हुआ ना फैक्टोरियल सिक्स। ये सिक्स है तो छह सिक्स बार लिखेगा ना, हमेशा ही फाइव पी फाइव होगा, तो हम लोग इसको फैक्टोरियल फाइव लिखा करेंगे। क्यों? टू पी टू होगा, देखिए टू है तो टू से वन तक जाएंगे ना, दो बार लिखेंगे फैक्टोरियल टू होगा कि नहीं, समझ गए? इसको यूज क्या करेंगे, ठीक है, इसको यूज क्या करेंगे। तो आंसर क्या होता, सिक्स पी सिक्स, यानी कि सेवन ट्वेंटी आंसर। अभी हम लोग निकाले थे ना, six into five into four into three into two into one, seven twenty answer. किस क्वेश्चन का? Seven four boys and two girls are to be seated in a row, in how many ways they can be seated. अगर क्वेश्चन को ऐसे बनाते हैं तो सेवन ट्वेंटी आंसर। समझ गए एक क्वेश्चन का आंसर। फिर बोले फिर बोले all the girls should be together, तो गर्ल्स को एक साथ बैठना है, एक साथ बैठना है। खबरदार जो गर्ल्स के बीच में कोई घुसा तो गर्ल्स को बांध देते हैं रस्सी से, ए आप लोग दोनों के बीच में कोई नहीं घुसेगा, चलिए वन ऑब्जेक्ट जैसा, और बाकी फोर बॉयज अलग। हम लोग को पांच बंडल नजर आ रहे हैं ना, फाइव स्टूडेंट्स, टू गर्ल्स को बांध दीजिए वन, और ये फोर फाइव नजर आ रहे हैं ना, फाइव फाइव फाइव, इसको बांध दीजिए ऐसे करके one two three four five. क्यों? क्योंकि इसके बीच में कोई नहीं घुसेगा तो दोनों उठ उठ करके जाएंगे, यानी पूरा ग्रुप जाएगा। Five things taken all at a time, five P five, यानी कि फैक्टोरियल फाइव हो गया। फैक्टोरियल फाइव का मतलब one twenty, five into four into three into two into one कर लीजिए वन ट्वेंटी। एक सौ बीस में से थोड़ा सोचिए, वन ट्वेंटी हो गया, अब फिर सवाल हो कि एक सौ बीस में से कोई एक लाइए तो, तो बोलिए नहीं ये तो लिखा हुआ है। एक सौ बीस का मतलब समझ रहे कि नहीं? जैसे देखिए ये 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 छह लोग बैठे हैं ना, तो ये वन हुआ। अब मान लीजिए इसको उठा के यहां कर दे, बदल दे तो टू हो गया, फिर इसको उठा के यहां कर दे थ्री हो गया, इसको उठा के वहां कर दे फोर हो गया। ऐसा करते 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 total number of page one twenty हो गया, फैक्टोरियल फाइव। बोलेंगे अच्छा इसमें से एक लाइए तो, ले लीजिए तो ये वाला ले लीजिए। अच्छा अच्छा ऐसे ऐसे बैठे हैं, ओके ओके ओके। ये दोनों गर्ल्स है ना, थोड़ा बदल दीजिए तो गर्ल्स को। अरे एक से तो दो मिल जाएगा, ये और ये गर्ल्स बैठे हैं तो एक हुआ, अब बदल देंगे तो फिर एक और हो गया, दो मिल गया। आप जितना दीजिएगा सबको डबल करते जाएंगे तो आंसर क्या होगा, इंटू टू। नहीं जी, इंटू टू मत बोलिए। ये दोनों आपस में कितने तरीके से अरेंज हो सकते हैं, फैक्टोरियल टू, दो में दो, जैसे छह में छह, पांच में पांच, सिक्स में सिक्स, फाइव में फाइव, टू में two, answer one twenty into two, two forty is the answer. ये पहले क्वेश्चन का आंसर हुआ जो कि हमारा क्वेश्चन था। ठीक है, समझ गए। अब हम लोग और भी क्वेश्चन पे बात करेंगे जो इसमें नहीं है, जो कि बनते हैं, तरह तरह से करूंगा, तरह तरह से करूंगा। जैसे एक सवाल हो, ठीक है ठीक है ठीक है, all the girls should be together है ना, both the girls never be together, खबरदार जो दोनों एक साथ बैठे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार इसमें आया है हमेशा साथ बैठना चाहिए, अब आएगा साथ में नहीं बैठना चाहिए, खबरदार दोनों गर्ल्स एक साथ नहीं बैठेंगे, दोनों के बीच में बॉयज होना चाहिए, चाहे वन हो चाहे टू हो या थ्री हो या फोर हो, बॉयज होना चाहिए, दोनों एक साथ नहीं बैठेंगे। बड़ा मुश्किल है, दोनों के बीच में वन बॉय बैठा है कि टू बॉय बैठा है कि थ्री बॉय बैठा है, ओफो ये हेडेक नहीं होगा। हाँ इसका रास्ता है, रास्ता है क्या? अच्छा सुनिए, दोनों गर्ल्स एक साथ बैठिए तो आप लोग कितने तरीके से बैठ सकते हैं? दोनों गर्ल्स, अरे दोनों गर्ल्स तो अभी उन्होंने निकाले थे ना, निकाले थे ना, निकाले थे ना, five objects factorial five into factorial two, इतने तरीके से बैठ सकते हैं। अच्छा ठीक है, दोनों गर्ल्स हमेशा एक साथ बैठेंगे तो इतना तरीका होगा। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक। अच्छा एक बात बताइए, कोई गर्ल्स बॉय नहीं, सब लोग जिसको जहां मर्जी हो बैठिए, तो सभी छह कितने तरीके से बैठ सकते हैं? सिक्स फैक्टोरियल सिक्स हो गया, आइदर हेड और टेल, या तो दोनों गर्ल्स एक साथ बैठे हैं या फिर एक साथ नहीं बैठे हैं। एक साथ नहीं बैठने का तरीका है उछल उछल के बैठना, भाई मुश्किल है। एक साथ बैठने का तरीका बड़ा आसान है, हटा देते हैं। ये क्या होता है, अभी हमने निकाला था टू फोर्टी, और ये क्या होता है seven twenty, answer four eighty answer. देखिए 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 आंसर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये किस क्वेश्चन का आंसर वो समझ रहे हैं, यहां कहीं लिखा हुआ नहीं है, ये वन मैं नहीं लिखता हूं, समझ गए, क्योंकि वन नहीं है। ये है when all the girls और both the girls never be together। ये कौन सा है, when both the girls never be together, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ गए? इसका ये आंसर हुआ। और बनाता हूं क्वेश्चन, ठीक है, समझ गए? इसके बाद इसके बाद फिर बोलता हूं, अच्छा ये बताइए, गर्ल्स हमेशा एक साथ बैठती हैं तो निकाल लिए, बॉयज एक साथ बैठेंगे तो क्या होगा? ये बॉयज है, ठीक है, और ये गर्ल्स है। इस क्वेश्चन में क्या था, इस सिक्स को बैठाइए, सिक्स को एक लाइन में। All the girls should be together, no, all the boys should be together, all the boys should be together. Boys को बांध दीजिए, खबरदार जो कोई खिसके हैं, इसको वन मान लीजिए, और ये टू और three, three in a row by factorial three ways, और बॉयज आपस में by factorial four way. Factorial three का मतलब सिक्स, फैक्टोरियल फोर का मतलब twenty four, one forty four is answer. बोलिए समझ में आया कि नहीं? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वैरायटी है, लेकिन अभी जितना डिस्कशन कर लेंगे उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा अगर इस टाइप में आया तो, ये समझ लीजिए। इसलिए मैं इसके सारे टाइप्स का डिस्कशन यहां कर लेना चाहता हूं। ये समझ में आया? फिर क्वेश्चन हो, नहीं नहीं वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, सिक्स को एक लाइन में ऐसा बैठाइए so that persons having same sex should be together. Same sex should be together का मतलब क्या हुआ? Boys are together separately as well as girls are seated separately. Okay, तो बॉयज को भी बांध देते हैं, गर्ल्स को भी बांध देते हैं, दो बंडल। बॉयज को भी बांध देते हैं, गर्ल्स को भी बांध देते हैं, दो bundle, two object by factorial two ways. और बॉयज आपस में फैक्टोरियल फोर से, गर्ल्स आपस में फैक्टोरियल टू से, खत्म। Two into twenty four into two, ninety six is the answer. बोलिए हो गया सारे क्वेश्चंस जिसमें कि जिसमें कि persons having same sex be together. ठीक है, सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वो भी एक क्वेश्चन का एक समूह है। In how many ways five boys and four girls can be seated in a row so that they are alternate. Alternate के का मतलब ही होता है एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद फिर पहला, फिर दूसरा। यानी अगर बॉय बैठे तो बॉय, फिर गर्ल, फिर बॉय, फिर गर्ल, या गर्ल बैठे तो गर्ल फिर बॉय। लेकिन लेकिन मैथमेटिकल मीनिंग क्या है? खबरदार जो टू बॉयज एक साथ बैठे, बीच में गर्ल्स होने चाहिए। खबरदार जो दो गर्ल्स एक साथ बैठे, बॉय होने चाहिए। खबरदार जो टू बॉय के बीच बॉय एक साथ बैठे, गर्ल्स होने चाहिए। अगर टू गर्ल्स आ गई तो खबरदार जो टू गर्ल्स एक साथ बैठे, बॉय होनी चाहिए। That means boy के बाद गर्ल, गर्ल के बाद बॉय, बॉय के बाद गर्ल, they are alternate. तो फाइव बॉयज हैं और फोर गर्ल्स हैं। न बॉय को एक साथ, दो बॉय को एक साथ बैठने देना है और न खुद भी दोनों एक साथ बैठना है। इसका एक ही तरीका है कि फाइव बॉयज पहले बैठ जाइए और बीच में जो जगह है वहीं सिर्फ गर्ल्स बैठ सकते हैं और कहीं नहीं। फाइव बॉयज आपस में फैक्टोरियल फाइव वेज से बैठ सकते हैं। क्यों? मतलब इसका ये मतलब हुआ फाइव बॉय और फाइव प्लेसेस, ये फाइव बॉय और ये फाइव प्लेसेस, फैक्टोरियल फाइव, यानी आप जानते हैं फैक्टोरियल फाइव क्या होता है, बाद में लिखेंगे। और फोर गर्ल्स, गर्ल्स के लिए कौन सी जगह हुई? ये बाय फैक्टोरियल फोर गर्ल्स। अब आप ये बताइए कि बॉयज और गर्ल्स दोनों को बैठना है, फाइव फोर ये नाइन लोगों को बैठना है, तो आपस में क्या होगा? जैसे मान लीजिए वन ट्वेंटी हुआ, जब भी होता है ये भी बैठे ये भी बैठे और दोनों बैठे, this and this, and माने इन टू और माने प्लस। अगर होता है ना five four nine in this way और इन this way तो प्लस होता, और नाइन के अंदर बात होगी five in this way, four in this way, both in this, in in how many ways, तो होगा in two. This and this दोनों का मतलब इन टू, और दोनों में होगा either nine in this way और nine in this way, nine nine होगा तो फिर और प्लस, लेकिन नाइन के अंदर बात होगी four and five, this and this both and माने इन टू। तो ये हुआ factorial five into factorial four. ये क्या हुआ वन ट्वेंटी, ये आप जानते हैं वन ट्वेंटी, और ये कितना होता है ट्वेंटी फोर। कैसे मल्टीप्लाई करें? चाह जानते हैं कैसे करें? जीरो छोड़ दीजिए, ये ट्वेल्व इंटू टू होता है ना, ट्वेल्व इंटू टू समझ लीजिए, और ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व तो ट्वेल्व का स्क्वायर होता है। वन फोर्टी फोर को डबल कर दीजिए टू एटी एट, और ये जीरो बैठा दीजिए। calculation आपको करने पड़ेंगे, Fast करने पड़ेंगे, नंबर्स में खोजना पड़ेगा, फेवरेट जोन फेवरेट एरिया ढूंढना पड़ेगा। ये हुआ इस क्वेश्चन का आंसर सेकंड का, ठीक है। लेकिन लेकिन क्वेश्चन को मैं चेंज करता हूं सेकंड वाला, ये तो हो गया, ठीक है। मान लीजिए कि ऐसा होता कि फोर बॉय और फोर गर्ल्स होते, four boys and four girls होते, देखिए four boys and four girls होते तो आप क्या करते? ठीक है, four boys four girls, they can be seated in how many ways, in how many ways, in how many ways, okay okay okay, और आंसर बोलते twenty four into twenty four, twenty four का स्क्वायर फाइव सेवेंटी सिक्स, answer बोल देते। बोले ठीक है, अच्छा बोले, सही है, बैठा लीजिए, थोड़ा देख लेते हैं। हर बार बॉय पहले है ना, बॉय फिर गर्ल, गर्ल फिर बॉय फिर गर्ल, ओके।
फिर बोले अच्छा ये बताइए, अगर ये ऐसे होता तो क्या होता, अब क्या होता? Again boys factorial four ways, again girls factorial four ways, again this this this. तो either these eight can this way or in this way, or eight in this way or eight in this way, or O R या प्लस होगा, तो either this और this, तो five seventy-six plus five seventy-six या two into five seventy-six, जो बोल दीजिए आंसर। समझ में आया? ये दो तरह से ये क्वेश्चन बनता है। जब भी दोनों का नंबर, क्या बोलना चाहता हूं, दोनों का नंबर नंबर जब सेम होगा ना, फोर फोर या फाइव फाइव, तो पहले बॉय को बैठा के जैसे गर्ल्स को बैठाएंगे तो जो नंबर आएगा, गर्ल्स को बैठा के भी बॉय को बैठाने पर वही आएगा, इसलिए डबल हो जाएगा। लेकिन जब भी फाइव फोर रहेगा तो फाइव को बैठा के बीच में फोर प्लेसेस होंगे, वहां बैठाना होगा, बस इतना ही बोलना चाहता हूं। इसके बाद आइए वो उस क्वेश्चन पर जो रियल में एग्जाम का क्वेश्चन है आज का, समझ लीजिए वही क्वेश्चन है। हर एग्जाम में Permutation या Combination से जो क्वेश्चन आता है, Combination से स्पेशली Combination से, वो यही क्वेश्चन है। और प्रोबेबिलिटी में भी थोड़े चेंजेस के साथ यही क्वेश्चन आते हैं, इसलिए प्लीज कंसंट्रेट। क्वेश्चन मैं पहले पढ़ देता हूं। From five men and four women, in how many ways can a committee of four is to be formed such that it contains, और उसके बाद ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, such that it contains exactly one woman, no women, all women, इस तरह से ढेर सारे क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन तो कोई एक आएगा, लेकिन हम लोग सारे सेट पर बात कर लेना चाहते हैं ताकि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए आपको दिक्कत ना हो। सबसे पहले ये Permutation का सवाल है कि Combination का। कमेटी बनानी है, ग्रुप Combination का, Combination का, ठीक है। कुल कितने लोग हैं? Five men and four women. Okay, total कितने हैं? नाइन। ये टोटल कितने हैं? टोटल कितने हैं? नाइन। अगर कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो और ये चार लोगों की कमेटी बनानी हो तो नाइन में फोर को कैसे सेलेक्ट करेंगे, ग्रुप बनाएंगे? तो आप बोलेंगे nine C four answer. Nine C four को सॉल्व कैसे करेंगे? ये फोर है ना, तो nine into eight into seven into six by factorial four. Factorial four मतलब four into three into two into one. देखिए One twenty six answer. अगर हो अगर हो कि इन नाइन लोगों में से five men and four women में से चार लोगों की कमेटी, फोर पर्सन की कमेटी कितने तरह से बनाई जा सकती है, तो वन ट्वेंटी सिक्स आंसर। ये क्वेश्चन नहीं है, इस पर मैं बात कर रहा हूं, समझ गए। लेकिन इसमें कंडीशंस होंगे, रेस्ट्रिक्शंस होंगे, can be form बोल के छोड़ दिया जाता तो ये आंसर हो जाता, ठीक है। अब क्या कहा जा रहा है, आइए उस पर बात करते हैं। हाँ, तो नाइन में से फाइव मेन और फोर वुमेन में से एक कमेटी ऐसी बनाइए जिसमें एग्जैक्टली वन वुमेन हो। अरे कमेटी तो चार की होनी है ना, वन वुमेन हो तो भाई बाकी थ्री को तो मेन होना चाहिए ना, तब ना चार की कमेटी बनेगी, फोर की कमेटी बनेगी। अगर वन वुमेन हो तो फोर में से, और थ्री मेन हो तो फाइव में से। आंसर सॉल्व कैसे करेंगे? फोर सी वन तो जानते हैं फोर होता है, और ये फाइव सी थ्री, देखिए फाइव सी थ्री को जल्दी से फाइव सी टू लिख देते हैं ना, five minus five minus three equal to two, थोड़ा आसान होगा। और इसको क्या लिखेंगे, five into four by factorial two, two two two, forty answer. बोलिए समझ में आया कि नहीं? जब भी कमेटी बनानी हो चार लोगों की, फोर पर्संस की, वन एंड थ्री, तो क्या हो रहा है, this and this, and माने इनटू, एंड माने इनटू, एंड माने इनटू। चार के अंदर दो भाग, चाहे वन थ्री का हो, टू टू का हो, थ्री वन का हो, जब भी टू पार्ट्स हो, थ्री पार्ट्स हो और सबको एक साथ करना हो, इनटू इनटू इनटू। लेकिन ये यही सभी चार आइदर this way और all of these four by that ways, तो होगा this plus this, either this और दिस, और माने प्लस एंड माने इनटू, ठीक है। तो ये फर्स्ट का आंसर क्या हुआ, फर्स्ट का फर्स्ट का ये आंसर हुआ एग्जैक्टली वन वुमेन का मतलब वन वुमेन होना ही चाहिए और वन से ज्यादा होना नहीं चाहिए, तो बाकी थ्री को मैं ले लीजिए, ठीक है। फिर अगला सवाल, अगला सवाल नो वुमेन, यहां नहीं लिखते, इधर लिखा, इधर लिखते हैं नो वुमेन, तो ठीक है सबके सब मेन होंगे, सबके सब मेन होंगे, सबके सब मेन होंगे, बुलाइए मेन को, फाइव में से फोर ले लीजिए, खत्म। सेकंड नंबर ऐसे भी लिख सकते हैं, zero women out of four and four men out of five, पर एन सी जीरो, किसी का भी लीजिए वन होता है, लिखने की क्या जरूरत है, बेकार थ्योरेटिकल, प्रैक्टिकल हुई, प्रैक्टिकल। आप जानते हैं अभी हम लोग बोले थे ना five C five minus four one, और इसका मतलब क्या, वन है तो वन लिख दीजिए, फाइव टू रहता था ना, five into four by four two, answer.
ऐसी चार की कमेटी, फोर की कमेटी जिसमें कि कोई विमेन ना हो, यानी ऑल मेन हो, वो पांच तरीके से होगी। हो गया सेकंड का आंसर। अब हम लोग बात करते हैं थर्ड। थर्ड क्या है? ऑल विमेन, ऑल विमेन, बुलाइए बुलाइए बुलाइए, फोर है, फोर में फोर आ जाइए, वन आंसर, ऑल विमेन, कोई मैन नहीं होना चाहिए, ऑल विमेन, फोर विमेन, पर फोर ही तो है, चार के चारों बन जाइए भाई, जाइए पिकनिक पर, पिकनिक बनाइए, चारों विमेन, कोई मैन ना जाए, क्योंकि चार ही चार को लेके जाना है, फोर को लेके जाना है, फोर ही विमेन है, ठीक है। इसके बाद fourth number, at most one women. सुनिए, चार की कमेटी तो बनाइए, कमेटी किस किस तरह से बना सकते हैं? फोर फोर की कमेटी जिसमें कोई विमेन ना हो, ठीक है ठीक है ठीक है, मतलब कि फोर जीरो विमेन हो और फोर मेन हो। नहीं नहीं, फोर की कमेटी वन विमेन हो, थ्री मेन हो, अच्छा अच्छा, और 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 टू विमेन और two women and two men हो, अच्छा अच्छा, और और थ्री विमेन हो, वन मैन हो, और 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 and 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 four women हो, कोई मैन ना हो। अच्छा अच्छा, ये पांच तरीके से हो सकता है ना। जीरो विमेन वाली फोर की कमेटी, वन विमेन वाली फोर की कमेटी, टू विमेन वाली फोर की कमेटी, थ्री विमेन वाली फोर की कमेटी और फोर विमेन वाली फोर की कमेटी। अच्छा, हम लोग एक ही क्यों पूछे? बोले दोनों जोड़ के बताइए ना, ऐड करके। अरे कौन दोनों? यही जिसमें जीरो विमेन है और जिसमें वन विमेन है, दोनों जोड़ के बताइए। अरे क्या ऐसे बोलते हैं, जोड़ के बताइए, तोड़ के बताइए। एट मोस्ट वन विमेन यही बोल रहे हैं। एट मोस्ट, अधिक से अधिक वन विमेन होना चाहिए, यानी वन विमेन और नो विमेन, इन दोनों को इन दोनों को जोड़ के बताइए। एट मोस्ट वन का मतलब समझे, अधिक से अधिक वन विमेन या फिर उससे कम, यानी जीरो विमेन। वन विमेन हो फोर में और नो विमेन हो फोर में, वन विमेन होंगे तो कमेटी तो चार की फोर की होनी है ना, तो थ्री को मेन बुलाना पड़ेगा ना। और यहां पर यहां पर यहां पर सब चार के चार मेन होने चाहिए ना। एट मोस्ट वन का मतलब हुआ आइदर वन विमेन वाली कमेटी और जीरो विमेन वाली कमेटी, फोर की कमेटी आइदर this और दिस, इसीलिए प्लस सॉल्व करेंगे। ये तो फोर होगा, ये फाइव सी टू लिखे इसको, फाइव सी थ्री जो है आप जानते हैं, फाइव सी टू लिखे, फाइव सी टू क्या होगा, five into four by two, two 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 factorial two होता है, टू ही हुआ, ठीक है, प्लस ये तो वन होता है, वन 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 वन। ये फाइव सी फोर जो है इसको लिखे फाइव सी वन, अच्छा रहेगा, फाइव फाइव फाइव, देखिए देखिए कितना हुआ, forty and five forty five answer. बोलिए समझ में आया? समझ जाने पर आप समझ रहे हैं ना, एक बार लिखने के बाद अगले स्टेज में ही आंसर है, पूरा लिखने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है।
Fifth number question, fifth, at least one women, at least one women. क्या बोले क्या बोले क्या बोले? At least one women, one women, अच्छा अच्छा ठीक है, two women, three women, four women, चारों को जोड़ के बताइए। वन और मोर देन वन, चारों को जोड़ के बताइए। बताते हैं बताते हैं, क्या बताएं क्या बताएं। वन विमेन वाली, टू विमेन वाली, थ्री विमेन वाली, फोर विमेन वाली। अरे वन विमेन होने से थ्री मेन ना होना चाहिए क्योंकि फोर की कमेटी है। वन टू विमेन होने से टू मेन ना होना चाहिए, थ्री विमेन होने से वन मेन ना होना चाहिए, फोर विमेन होने से जीरो मेन ना होना चाहिए। आइदर इन this और दिस और दिस, और इसको निकाल लीजिए, जो आया आंसर निकाल लेंगे। ठीक है, दिक्कत हो रही है चार बार calculation करने में, छोड़िए नहीं बनाएंगे ऐसे। क्या बात करते हैं जी, पांच लोग पांच जगह पर लोग बैठे हैं और चार जगह पर लोगों को गिनेंगे, काउंट करेंगे। पहले फाइव समझ रहे हैं ना, zero women, one women, two women, three women, four women, five places पर लोग बैठे हैं। और क्वेश्चन है कि इन फोर प्लेसेस वाले को गिनिए, टू विमेन वाला, थ्री वाला, फोर फोर वाला, वन वाला। सुनिए सुनिए सुनिए, इतना गिनने होने का, काउंट करने का फुर्सत नहीं है मुझे। मुझे पता है कि सभी जगह मिला के सौ लोग बैठे हैं और उसमें से यहां यहां पहला जगह पर दस लोग बैठे हैं। जाइए दस हट जाइए, टेन हट जाइए, नाइनटी आंसर। मतलब मैंने एक एग्जाम्पल दिया था, सारे की हम जानते हैं। कैसे जानते हैं? जानते हैं, कौन निकाले ऐसे है, मिटा देता हूं सारे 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 without any restrictions. Nine C four, और इसमें से एटलीस्ट वन विमेन का उल्टा हुआ, no women, no women, no women, no women. अरे क्या नो विमेन नहीं लिखेंगे, नो विमेन जाइए, all men, all men, all men, all men, all men, बस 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 आंसर। देखिए nine into eight into seven into six by factorial four, four का मतलब four into three into two into one, बस। और ये तो फाइव सी, ये क्या हुआ, five C four means five C one means five. ये तो आप जानते हैं जानते हैं, अभी हम लोग सॉल्व किए थे, अभी सॉल्व किए थे। One twenty six minus five means one twenty one answer. ऐसा क्यों हुआ जानते हैं? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि नाइन सी फोर तरीके से टोटल कमेटी बन सकती है, और टोटल कमेटी को हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, ऐसे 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 बोल सकते हैं। देखिए ये पांच भाग में बांट सकते हैं, इसको हम लोग फाइव पार्ट्स में बांट सकते हैं। जीरो विमेन वाली, वन विमेन वाली, टू विमेन वाली, थ्री विमेन वाली, फोर विमेन वाली। और जब हमको ये निकालना होगा निकालना होगा तो हम लोग इसको इधर भेज देते हैं, टोटल में इसको लेस कर देते हैं तो ये निकल जाता है। जैसे ये the best way. बोलिए समझ में आया कि नहीं? ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, Six six number question, having same sex means all the four should be either men or women। यही कहने का मतलब है हैविंग सेम सेक्स। अरे भाई तो चार चार चारों मेन होइए, चारों विमेन होइए, या या all the four all the four should be men, यही तो है ना। This is one और this is five, six answer. छह तरीके से कमेटी बनेगी जिसमें चार की चार, फोर की फोर, या तो मेन हो या फिर विमेन हो। समझ में आया? और last last seventh, three women and one man. तो क्या प्रॉब्लम है? थ्री विमेन फोर में से and and one man five में से। फोर सी थ्री का मतलब फोर सी वन होता है, इसका मतलब फोर होता है और इसका मतलब फाइव होता है, आंसर ट्वेंटी होता है। फिनिश्ड। अब मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, जो कुछ बनाया गया वो दरअसल एक टाइप है। ये क्वेश्चन जैसे मैन एंड विमेन का था ना, five men and four women, क्यों? Five red marbles, four green marbles, बस उन नाइन में से फोर मार्बल्स को चूज कर रहा है। Five green balls, four red balls, exactly one red ball, no red ball, जो बोलना है बोल दीजिए। Five batsman and four bowlers, इस नाइन में से फोर फोर को लेना है, exactly one batsman, exactly one bowler, no batsman, no bowler, जो मन में आए लिख दीजिए, सब एक ही है कि नहीं। Five officers and four jawan, there are nine persons, a committee of four is to be formed. Five doctors and four engineers, total nine persons, a committee of four is to be formed for picnic. All persons should be doctor, all engineer, one doctor, others engineer, et cetera, at least one doctor, at most one doctor. क्या फर्क पड़ता है? Women माने डॉक्टर, women माने ऑफिसर, women माने रेड मार्बल, जो बोलना है बोल लीजिए, एक ही बात है। एग्जाम में बद, में सिर्फ वर्ड बदल जाते हैं, टाइप नहीं बदलता, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं होता। और दो ही क्यों, तीनों, five men, four women, two children, और इन तीनों को लेकर बनाना, उसमें क्या फर्क पड़ता है? दो के लिए इंटू था, तीन के लिए भी इंटू होगा, this into this into this, total add कर दिया, इसमें से चार की कमेटी, ये कंप्लीट हुआ। अगर आप बार बार इस, इस वीडियो को देखेंगे, इसकी एक एक बात पर गौर करेंगे, तो एग्जाम में आने वाला फाइव में फाइव क्वेश्चंस आप within given time, less than that time, two minute से भी कम समय में पांच के पांच हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ बना सकते हैं और ये Permutation एंड Combination आपकी सफलता का आधार बन सकता है। All the best.